तो दोस्तों नमस्कार, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ज़रूरी बातें। अगर आप options trading करते हैं, कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो कई लोगों को तो पता ही नहीं होती, उनको महीने भर हो जाता है, दो दो महीने हो जाता है और वो options trading करते हैं, बट उनको कुछ पता ज़्यादा होता नहीं है और उसका रिजल्ट सिर्फ लॉस मिलता है। तो मैं आपको बता दूँ कि मेरा जो telegram channel है वहाँ पर मैंने आपको बोल दिया था जब मार्केट यहाँ पर ही था कि ये एक बार रेड में आएगा तो रेड में आएगा तो आप प्रॉफिट बुक कर लेना। तो मेरे जो भी मेंबर रहे होंगे उन्होंने पहला तो प्रॉफिट बुक करा, लेकिन उसके बाद मैंने उनको कोई ट्रेड ही नहीं दिया और ना मैंने उसके बाद कोई ट्रेड करा। क्यों? क्योंकि यहाँ से कोई गारंटी नहीं थी कि जो रिवर्सल बन रहा है वो कंटिन्यू बनेगा। वो बन गया, ये ठीक है, माना हमने, जिसने प्रॉफिट लिया होगा उसने लिया होगा, बट बात ये है कि जब आप इस प्रकार का रिवर्सल देखते हैं तो ये जो क्लोजिंग है वो इतनी स्ट्रॉन्ग हम इसको नहीं कहेंगे, क्योंकि इसको देखकर काफ़ी लोगों क्या करा, उनने कॉल को बाय करके वो होल्ड करके चले गए। अब एस जी एक्स निफ्टी बता रहा है कि लगभग 100 पॉइंट के आसपास जो है सोमवार को मार्केट गैप डाउन ओपन होगी। तो ये सब देख के तो हमारे इधर वाले तो लेके चले गए हैं कॉल, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि एस जी एक्स निफ्टी आपको बता रहा है कि नीचे खुलेंगे तो वो एकदम नीचे ही खुलेंगे। हो सकता है कि वो नीचे खुल जाए और वो और नीचे चला जाए, या फिर हो सकता है वो थोड़ा ऊपर खुल के वापस नीचे आ जाए। तो जो कॉल में ट्रैप हुए हैं वो ट्रैप हो सकते हैं अगर वो प्रॉफिट या फिर लॉस को बुक नहीं करेंगे। तो इस प्रकार के इस प्रकार से मार्केट आपके साथ खेलता है। तो कभी भी आपको इस प्रकार की मार्केट में ज़्यादा ट्रेड, ट्रेड नहीं करना है। ट्रेड किस प्रकार की मार्केट में करना चाहिए? ट्रेड आपको इस प्रकार की मार्केट में करना चाहिए कि गिर रहा है तो गिर ही रहा है और बढ़ रहा है तो फिर बढ़ ही रहा है। इसमें क्या करना चाहिए? इसमें बस बीस परसेंट का स्टॉप लॉस लगा के चलो और चलते जाओ। मतलब कि दस हज़ार रुपये लेकर आ गए हो, ट्रेडिंग मतलब कर ली है तो दो हज़ार का लॉस लेना ही पड़ेगा। अगर मार्केट आपके डायरेक्शन के खिलाफ जाती है और नहीं जाती है तो सीधा आपको फ़ायदा होता रहेगा और बस आपको बीस परसेंट का स्टॉप लॉस लगा के ट्रेल को उसको ट्रेल करते रहना है, बढ़ते जाना है। जैसे जैसे आपका प्रॉफिट बढ़ते जाएगा वैसे वैसे आपका स्टॉप लॉस भी बढ़ते जाएगा, मतलब कि आपको प्रॉफिट ही होना शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार का जो मार्केट होता है, या तो सीधा बढ़ना या फिर सीधा गिरना, ये महीने भर में से कम से कम पाँच से सात बार आ जाता है, आठ से दस बार भी आ जाता है। तो उसमें अच्छा खासा पैसा बन जाता है। ठीक है, मैंने कई वीडियोज़ में आपको पैसा बना के भी बताया है। ठीक है, और लॉस होता है तो लॉस हमेशा जब भी मुझको होता है मैं उससे कुछ ना कुछ सीखता हूँ। अब मैं कुछ आपको ऐसी बातें बता देता हूँ जो ट्रेडर को नहीं पता होती हैं। पहली, जब भी आप options trading करते हैं तो आपका जो चार्जेस है वो काफ़ी ज़्यादा लगने लगा है आजकल, क्योंकि मैं अगर आपको बताऊं, एक मिनट मैं आपको कॉन्टैक्ट नोट खोल के दिखा देता हूं। चलिए, ये मेरा कॉन्टैक्ट नोट है, आप देख लीजिए, है ना। ठीक है, ये मेरा कॉन्टैक्ट नोट है, यहाँ पर डेट प्लेस सब कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, ये जो पेन नंबर वगैरह है ये सब इन्हीं का है, अपना कुछ नहीं है, जीएसटी नंबर। ठीक है, तो मेरी अगर यहाँ पर आपको कोई इन्फॉर्मेशन दिख भी जाती है तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा। वैसे भी आप अगर उसको यूज़ भी करोगे तो आपका उसका मिसयूज़ नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दिख रही है, मैंने आपको ज़्यादा ऐसा नहीं बताया है और मैं जब वीडियो को एडिट करूँगा तब मैं सब कुछ चेक कर लूँगा। तो देखो, आप सबको पता है ये सिक्योरिटी पर्पज़ के हिसाब से नहीं बताया जा सकता है। और इस वीडियो में मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, कभी भी गलती से भी लोन लेके ट्रेडिंग मत करना। अगर आपके पास कोई अर्निंग सोर्स ही नहीं है और आप लोन लेके ट्रेडिंग करते हो तो मैं आपको बता दूं, अगर गलती से भी आप सात दिन वाला लोन ऐप इंस्टॉल करके लोन ले लेते हो, उनके लिंक पे क्लिक करके आधार कार्ड, पैन कार्ड और सेल्फी लेके दे देते हो और ट्रेडिंग कर लेते हो उस पैसे से और वो लॉस हो जाता है, तो वो पैसा देंगे आपको कितना, चार हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, दो हज़ार, और उसका लगभग डबल लेते हैं वो पैसा। और वो बहुत ज़्यादा फर्जी होते हैं। वो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में आपसे बस परमिशन ले लेते हैं, गैलरी का एक्सेस उनके पास नहीं होता है, जिसकी वजह से वो आपको काफ़ी परेशान करते हैं। हालांकि उनका आप पैसा भी खा जाओगे तो कुछ नहीं होगा, बस वो आपके रिश्तेदार और आपके जो रिलेटिव्स हैं इन सबको मतलब आपकी एक ख़राब फ़ोटो से ज़्यादा ये कुछ नहीं कर सकते। अगर आपने गलती से कभी ले भी लिया है तो मैं आपको बता दूँ, ये बेकार फ़ोटो बनाकर भेजेंगे कुछ समय और दस पंद्रह दिन आपको परेशान करते हैं। उनके बाद बहुत सारे लोग इनका पैसा भी खा जाते हैं और बेचारे बहुत सारे डर मर के सुसाइड भी कर लेते हैं। तो इन सबको आपको, इन लोगों को इग्नोर करना है, इनके ऐप को इंस्टॉल नहीं करना है। लेकिन अगर गलती से कभी किसी ने ले लिया हो तो डरने वरने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, अपने घर वालों को पहले ही बता दो, ठीक है। इस पर मैं एक डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा, तो अभी मैं थोड़ा इस पर बता देता हूँ चार्जेस के बारे में। तो अब देखो भैया, अपना pay in pay out obligation charges कितना यहाँ पर लगा है, अट्ठाईस रुपये, एक सौ साठ रुपये। तो ये बहुत कम ट्रेड का चार्ज है ना, मतलब मैंने ट्रेड ही बहुत कम लिए थे, उसका ये चार्ज यहाँ पर बता रहा है। तो चार्जेस तो आपको काफ़ी ज़्यादा देना पड़ता है, मैं आपको सीधी बात बता दूँ। एक ट्रेड पे लगभग पचास रुपये के आसपास आजकल चार्ज लग रहा है। हाँ हाँ, तो एक ट्रेड के आसपास में आपको पचास रुपये के आसपास चार्ज लगता है और फिर जो चार्ज लगता है उस पर भी अट्ठारह परसेंट का जीएसटी लग जाता है, वो भी चार्जेस के रूप में। मतलब एक हज़ार रुपये का चार्ज लगा है तो फिर अट्ठारह परसेंट उस पर भी चार्ज लगेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये चार्ज लगता है। अब क्यों लगता है, इसमें देखो सरकार की कमाई तो होना ही चाहिए, नहीं देश चलेगा नहीं, तो सरकार तो लेगी। और जो ब्रोकर हैं जो आपको ट्रेडिंग करवा रहे हैं वो टीम लेके बैठे हैं और उनका जो मालिक है उन्होंने मेहनत करके मतलब एक प्लेटफॉर्म बनाया है, तो पैसा उनको भी चाहिए। तो ये चार्जेस उतने ज़्यादा नहीं होते हैं, जब आप ओवर ट्रेडिंग करते हो तो ये चार्जेस बढ़ जाते हैं। अगर मान लो आपने एक ट्रेड ले लिया और एक लाख लगाए, उसके अगर दो लाख कर लिए तो तीन सौ चार सौ रुपये के आसपास आपका चार्ज लगेगा बस, जो कि आप ईजिली दे दोगे। लेकिन क्या हो कि आप कोई ट्रेड लो, हर एक ट्रेड लो और उसमें सौ डेढ़ सौ रुपये का नुकसान करो और ऐसे ऐसे करके आपने दस ट्रेड ले लिए और दस ट्रेड में ही सौ सौ रुपये का नुकसान हो गया, तो दस ट्रेड का सौ सौ रुपये का नुकसान मतलब एक हज़ार का वो, और फिर एक हज़ार मतलब मतलब दस ट्रेड आपने ले लिए तो सोचो बीस रुपये एक ट्रेड के हिसाब से लग रहे हैं, तो दो सौ रुपये तो वो हो गए, तो वो दो सौ रुपये और उस पर थोड़ा बहुत चार्जेस अलग से, और फिर उस पर अट्ठारह परसेंट अट्ठारह परसेंट चार्जेस वो। तो इस प्रकार से ये चार्जेस आपसे ग्रो और जो भी ज़रूरत है वो सब लेते हैं। लेकिन अभी मैंने यहाँ पर ये सोचा है कि मैं एक अकाउंट खोलूँगा एम स्टॉक्स में, उसका देखेंगे कैसा क्या है। उसमें दो हज़ार रुपये लगते हैं अकाउंट खोलने के, ठीक है, मतलब एक हज़ार रुपये का अकाउंट और एक हज़ार रुपये की ए एम सी फ्री करवाना पड़ती है। तो देखो मेन दिक्कत क्या है एम स्टॉक की कि लोगों को ऐसा लगेगा कि मतलब वो उसमें बक होते हैं, मतलब ट्रेडिंग टाइम पे नहीं हो पाती, तो ऐसा कुछ नहीं, ऐसा तो ग्रो में भी हो जाता है। मैंने जब ट्रेडिंग अभी मैं कर रहा था तो मतलब मैं प्रॉफिट में भी होते हुए भी मैं बुक ही नहीं कर पा रहा हूँ उसको, ठीक है। लेकिन हालांकि वो हो गया था बुक थोड़ी देर बाद, लेकिन वो मतलब जब क्लिक करते तब नहीं होता है। पाँच से सात बार उसने रिजेक्ट करा, तो ऐसे में दिक्कत हो जाती है। जो ज़्यादा क्वांटिटी लेके रखते हैं, मान लो लाखों लगा के रखा है और वो लॉस बीस हज़ार हो रहा है, पच्चीस हज़ार हो रहा है, तो ऐसे में दिक्कत हो जाती है बार बार। तो इस प्रकार से दोस्तों ये होती है options trading. और मैं आपको बता दूं, जब मार्केट आपको एक बार पॉजिटिव क्लोजिंग दे दे तो आपको कॉल को होल्ड नहीं करना है, और अगर नेगेटिव क्लोजिंग दे दे तो पुट को होल्ड नहीं करना है। अभी मार्केट आपको पता है अमेरिका की जो बैंक है वो गिर रही है, बर्बाद हो रही है, उसके बावजूद भी मार्केट मतलब उतनी तेज़ी से नहीं गिरा जितना कि लोगों ने अभी सोचा था। देखो यहाँ से वो वापस बढ़ के चला गया, तो जितना आप सोच रहे हो मार्केट उतनी नेगेटिव हो नहीं रही है, और जितना लोगों को ऐसा लगता है कि नहीं यहाँ से रॉकेट बन जाएगा, तो वो रॉकेट भी नहीं बन रही है, ठीक है ना। वो ज़्यादा तेज तेज़ी से गिर रही है और ना वो ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। अभी हम देखो तो वन मंथ में पाँच परसेंट गिरी है, हालांकि ये बहुत बड़ी गिरावट है, बैंकिंग की वजह से गिर गई, ये गिरावट मैं मानता हूँ। लेकिन अगर आप वन वीक में देखोगे तो one point sixty six percent जो कि एक नॉर्मल है, उसमें यहाँ से वो बढ़ गई, फिर यहाँ से वापस देखोगे तो बढ़ गई। तो ये आपका पैसा दोनों तरफ से लेती है। तो अगर आप options trading करते हो तो मैंने आपको बता दिया, या तो ऊपर बढ़े उसमें पैसे कमाओ, वो एक ट्रेंड चलता रहता है, नीचे गिर रही है उसमें पैसे कमाओ, वो एक ट्रेंड रहता है। साइडवेज हो गई है, मतलब कि एक हफ्ते में वो पचास, दो सौ, तीन सौ पॉइंट में घूम रही है निफ्टी और बैंक निफ्टी, तो उसमें इग्नोर करना, उसमें ट्रेड करके कोई मतलब नहीं है, उसमें मतलब होती है स्कैल्पिंग और उसमें आप कर सकते हो लॉस, ठीक है। क्योंकि ज़्यादातर लोग मुझे पता है मोबाइल से ही ट्रेड करते हैं, ठीक है, मैं भी मोबाइल से ही ट्रेड करता हूँ, लैपटॉप से ज़रूरत इतनी ज़्यादा नहीं रहती है। आपके मेरे पास दो मोबाइल है तो मैं उसमें न्यूज़ वगैरह देख लेता हूँ, चार्ट्स वार्ट्स जो भी देखना देख लेता हूँ, और मैं जो है सपोर्ट लेवल पे काम करता हूँ, सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे काम करता हूँ। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एक लैपटॉप हो तो आप मतलब लाखों ही कमा लेंगे। लैपटॉप कितने का आ जाएगा, पचास हज़ार रुपये का अच्छा लैपटॉप आ जाएगा, कोई भी ले सकता है, ठीक है। अब ज़रूरी तो ये नहीं है, ये नहीं ना कि आपने पचास हज़ार का लैपटॉप ले लिया तो आप डेली के ट्रेडिंग से दस हज़ार रुपये कमा लोगे। अगर ऐसा होता तो लोग बाइक की जगह, गाड़ी की जगह क्या करते, एक लैपटॉप लेते और बस दस बीस हज़ार रुपये रोज़ कमाते फिर वो। तो ये सब नॉनसेंस बातें हैं। पहले आप जब सीख जाओ तो फिर आप लैपटॉप ले लो, क्योंकि फिर वो काम में आता है। कैसे काम में आता है कि आप एक चार्ट उस पर देख रहे हो, उस पर न्यूज़ देख रहे हो, या उस पर कुछ भी कर रहे हो, और मोबाइल से ट्रेडिंग करते हैं ज़्यादातर लोग, ठीक है, क्योंकि मोबाइल से क्या होता है एकदम फास्ट ट्रेडिंग हो जाती है। तो यही थी कुछ बातें। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर कुछ समझ में आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।